ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भगवान श्री हरि कृष्ण का प्रिय माह भाद्रपद चल रहा है। भाद्रपद माह की एकादशियों का विशेष महत्व शास्त्रों में बताया गया है। भाद्रपद माह की कृष्ण पक्ष की एकादशी को aja ekadashi या जया एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस साल aja ekadashi का व्रत 23 अगस्त दिन मंगलवार को रखा जाएगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार aja ekadashi का व्रत जो भी पूरी श्रद्धा के साथ करते हैं, उन्हें पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इतना ही नहीं, यहाँ तक कहा गया है कि इस व्रत को करने से अश्वमेध यज्ञ के समान फल की प्राप्ति होती है। इस व्रत को नियम पूर्वक करने वाले के सभी पाप मिट जाते हैं। साथ ही भगवान विष्णु के साथ धन की देवी maa laxmi का भी खास आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस साल aja ekadashi का व्रत 23 अगस्त को किया जाएगा, क्योंकि 22 अगस्त को एकादशी तिथि का क्षय हो रहा है और सूर्य उदय के समय 23 अगस्त को एकादशी तिथि रहेगी, इसलिए aja ekadashi का व्रत 23 अगस्त को रखा जाएगा और व्रत का पारण 24 अगस्त को किया जाएगा। एकादशी व्रत का पारण सूर्य उदय होने के बाद और द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले अवश्य कर लेना चाहिए, तभी व्रत पूर्ण होता है। और इस बार द्वादशी तिथि 24 अगस्त की सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी, इसलिए व्रत का पारण 24 अगस्त की सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट से सुबह आठ बजकर तीस मिनट के बीच में अवश्य ही कर लें। aja ekadashi के दिन भगवान विष्णु और maa laxmi का पूजन करने से सभी दुख समाप्त हो जाते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। भगवान विष्णु प्रसन्न होकर अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के साथ maa laxmi का पूजन करने से घर में धन धान्य में भी वृद्धि होती है। एकादशी तिथि पर अगर आप व्रत ना रख सकें तब भी एकादशी के दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी का पूजन अवश्य ही करें। एकादशी के दिन प्रातःकाल भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। इस दिन भक्ति भाव से एकादशी की कथा को अवश्य ही सुनें। दोस्तों, एकादशी की कथा आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। आज के इस वीडियो में हम आपको एकादशी के इस शुभ संयोग पर करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान विष्णु जी के साथ साथ maa laxmi जी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है। भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा से सारे काम बनते चले जाते हैं और सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है।
दोस्तों, यह आसान सा उपाय आपको एकादशी के दिन साबुत धनिए से करना है। धनिया केवल खाने में ही उपयोग नहीं किया जाता, बल्कि ज्योतिषीय दृष्टि से भी इसके अनेकों उपयोग हैं। क्या आप जानते हैं कि धनिया आपको आपके जीवन की सभी समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है? अगर आप धनिए का ये आसान सा उपाय करते हैं तो आप अपने जीवन के सभी सुखों को प्राप्त कर सकते हैं। धनिया खाने के स्वाद को तो बढ़ाता ही है, लेकिन जीवन को सुखमय बनाने में भी उतना ही योगदान देता है। तो आइए जानते हैं धनिए का ये आसान सा उपाय, जिसे करके आप जीवन के संकटों से छुटकारा पा सकते हैं। धनिया भगवान विष्णु maa laxmi जी को अति प्रिय है। भगवान श्री कृष्ण के जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को धनिए की पंजीरी का ही भोग लगाया जाता है और दीपावली पर भी maa laxmi के पूजन में धनिए का इस्तेमाल अवश्य ही किया जाता है। आप भी एकादशी के पावन पर्व पर भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रसन्न करने के लिए धनिए का ये आसान सा उपाय अवश्य ही करें। इस उपाय को आप एकादशी के दिन दिन में या रात्रि में किसी भी समय कर सकते हैं। उपाय करने के लिए स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन हो सके तो लाल या पीले रंग के वस्त्र ही पहने। लाल या पीले रंग के वस्त्र पहनकर भगवान विष्णु maa laxmi जी का पूजन करना बहुत ही शुभ माना जाता है। स्नान करने के पश्चात अब आप थोड़ा सा साबुत धनिया लें, यानी कि थोड़े से साबुत धनिए के बीज लें। अब इन्हें आप एक साफ पात्र में रख लें। इसके बाद अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। भगवान श्री हरि विष्णु maa laxmi जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके पश्चात भगवान विष्णु जी को हल्दी से तिलक करें और maa laxmi जी के मस्तक पर कुमकुम से तिलक करें। अब आप भगवान विष्णु maa laxmi जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। आज के दिन भगवान विष्णु जी को पीले रंग के मिष्ठान का भोग लगाना अति शुभ माना जाता है। दोस्तों, ध्यान रखें, आप जब भी भगवान विष्णु जी को भोग लगाएं और खासकर एकादशी के दिन आप भोग में तुलसी दल अवश्य ही रखें। तुलसी जी को हरिप्रिया कहा जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि जिस भोग नैवेद्य में तुलसी दल नहीं होता, भगवान विष्णु जी उसे स्वीकार नहीं करते। लेकिन ध्यान रखें, आप एकादशी के दिन तुलसी जी के पत्ते ना तोड़ें। भगवान जी को भोग लगाने के लिए एक दिन पहले ही तुलसी जी के पत्ते तोड़कर रख लें। अगर ऐसा नहीं कर पाए हैं तो तुलसी जी के पास जो अपने आप टूटकर गिरे हुए पत्ते हैं, आप उन्हें लेकर धोकर भगवान जी को भोग लगा दें।
भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान विष्णु maa laxmi जी के सामने उनके चरणों में एक लाल रंग का साफ कपड़ा बिछाएं। इसके बाद आप लाल रंग के कपड़े पर सूखे साबुत धनिए के आप बीज रख दें। बीज रखने के पश्चात आपने भगवान विष्णु जी को जिस हल्दी से तिलक किया है और maa laxmi जी को कुमकुम से तिलक किया है, उन दोनों ही हल्दी और कुमकुम को आप धनिए के बीच पर छिड़क दें। इसके पश्चात भगवान विष्णु maa laxmi जी के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम लक्ष्मी नारायण नमो नमः, ओम लक्ष्मी नारायण नमो नमः। आप इस मंत्र का जाप तुलसी जी की माला पर करेंगे तो अति शुभ रहेगा। अगर तुलसी जी की माला ना हो तो आप जिस माला पर मंत्र का जाप करते हैं उस पर भी कर सकते हैं, या फिर उंगली पर गिनकर या फिर मिश्री के दानों पर गिनकर भी आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप भगवान विष्णु maa laxmi जी की आरती करें। इसके बाद भगवान जी से अपनी धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। घर में सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। फिर आप भगवान जी के चरणों में से धनिए के बीज और कपड़े को उठाएं और धनिए के बीज जिस कपड़े में रखे हैं उसी कपड़े में धनिए के बीज को बांधकर आप एक पोटली तैयार कर लें। अब आप इस पोटली को भगवान जी के सामने रखे हुए दीपक के ऊपर क्लॉकवाइज 11 बार घुमाएं। दोस्तों, थोड़ा ऊंचाई से घुमाएं जिससे कपड़े में आग ना लगे। पोटली घुमाते समय आप पोटली घुमाते समय भी आप भगवान विष्णु maa laxmi जी के इसी मंत्र ओम लक्ष्मी नारायण नमो नमः का जाप करते रहें। जब आप 11 बार दीपक पर पोटली को घुमा लें, इसके बाद इस पोटली को अपने मस्तक से लगाएं और भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रणाम करें। अब आप भगवान विष्णु maa laxmi जी के इसी मंत्र का मन ही मन जाप करते हुए इस पोटली को ले जाकर अपनी तिजोरी में रख दें, यानी कि अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। अगर ऐसा स्थान ना हो तो आप इस पोटली को किसी साफ स्थान पर रखें और वहां पर कुछ रुपए रख दें। आप इस पोटली को अपने मंदिर के पास भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें आप इस पोटली को अशुद्ध हाथों से ना छुएं। और जब भी एकादशी आए आप इस पोटली को फिर से भगवान विष्णु maa laxmi जी के चरणों में रखें और पूजन करें और फिर से इसे धन रखने के स्थान पर रख दें। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है धनिए का ये आसान सा उपाय करने से धन संबंधी सभी समस्याएं भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा से दूर हो जाती हैं। अगर आपके पास पैसा आता तो है लेकिन टिकता नहीं है, वह समस्या भी इस उपाय को करने से दूर हो जाती है। इस उपाय को करने से धन की हानि नहीं होती, पैसा टिकने लगता है और धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं।
दोस्तों, इस उपाय के साथ ही आज के दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी को धनिए की पंजीरी का भोग अवश्य ही लगाना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है, आज के दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी को धनिए की पंजीरी का भोग लगाने से भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा से वैवाहिक जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं, वैवाहिक जीवन सुखमय बनता है और घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। दोस्तों, आप सभी एकादशी के पावन पर्व पर इन उपायों को करके इनसे लाभ प्राप्त अवश्य ही करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.